स्वागत है दोस्तों आप सबका हमारे चैनल Micro Notes में। आज के वीडियो में हम देखेंगे बीपीएससी के द्वारा प्रीलिम्स एग्जाम में पूछे जाने वाले फिजिक्स सब्जेक्ट से रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी तीनों को मिलाकर कम से कम 20 से 30 प्रश्न हर साल परीक्षा में पूछे जाते हैं और हमने ये देखा है कि 5 से 10 प्रश्न इन सब्जेक्ट्स में पिछले साल के प्रश्नों से बार बार रिपीट किए जाते हैं। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है बीपीएससी के पीसीएस एग्जाम को अगर देखें तो। इस वीडियो में हमने कोशिश की है कि पीसीएस के अलावा सीडीपीओ के एग्ज़ाम और भी जो भी एग्ज़ाम लिए हैं बीपीएससी ने, उनमें जो फिजिक्स के प्रश्न उन्होंने पूछे हैं उसको भी हमने इस वीडियो में एकोमोडेट किया है। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप अगर इस वीडियो चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। ज़्यादा सब्सक्राइबर होने पर हमें एक तरह से संतोष होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम पहुंच रहे हैं। अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया है तो आप बेल आइकन ज़रूर पुट करें ताकि कोई भी रेलेवेंट वीडियो अगर हम बनाएं तो वो आप तक पहुंचे और आप उसे देखें, आप उसका लाभ उठाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं सबसे पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, दो समानांतर प्रतिरोध वाले सर्किट का कुल प्रतिरोध 1.403 किलो ओम है। यदि एक प्रतिरोधक का मान 2 किलो ओम है तो दूसरे प्रतिरोधक का मान क्या होगा? देखिए फिजिक्स में सर्किट से रिलेटेड दो तरह के प्रतिरोध लगाए जाते हैं। पहला तरीका होता है उनको सीरीज में लगाया जाता है, श्रेणी क्रम में लगाया जाता है। यानी एक सीरी एक रजिस्टर हुआ R1, दूसरा रजिस्टर हुआ R2 प्रतिरोध। अच्छा, ये प्रतिरोध क्या होते हैं? ये प्रतिरोध कुछ भी हो सकता है। हर वो चीज़ जो विद्युत धारा से चलती है वह एक प्रतिरोध है। फॉर एग्जाम्पल एक बल्ब एक अपने आप में प्रतिरोध है, फ्यूज़ एक प्रतिरोध है, लैपटॉप एक प्रतिरोध है। तो जो भी चीज़ जिससे होकर बिजली प्रवेश कर रही है, जा रही है, इवन इलेक्ट्रिक सर्किट में जो वायर्स होते हैं वो भी एक तरह के प्रतिरोध ही हैं, उनकी भी प्रतिरोधकता होती है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं एक पर्टिकुलर प्रतिरोध की, पर्टिकुलर रजिस्टर्स की, जिनका वैल्यू ज़्यादा होता है। आर वन और आर टू हमने माना कि दो प्रतिरोध हैं और ये सीरीज में जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ, जहां पर एक खत्म होता है दूसरा वहीं से चालू होता है। तो अगर ये सीरीज में जुड़े हुए हैं तो इनका जो इक्विवेलेंट होता है रेजिस्टेंस वह सिंपली जुड़ जाता है, R one plus R two हो जाता है। लेकिन अगर यही चीज़ पैरेलली जुड़ी हो, जैसे मान लो एक रजिस्टर यहाँ जुड़ा है और दूसरा रजिस्टर यहाँ जुड़ा है, ये आर वन हो गया, ये आर टू हो गया। अब जैसे मान लो यहाँ से करंट फ्लो होके गया, करंट ऐसे फ्लो फिर यहाँ से बट गया और बटने के बाद फिर यहाँ से आने के बाद फिर वापस सेम करंट, जो जो करंट यहाँ से गया वही करंट यहाँ से वापस निकला, लेकिन रेजिस्टेंस के हिसाब से करंट बढ़ जाता है। आपको उतना डिटेल में नहीं जाना है, आपको बस ये जानना है कि इसका इक्विवेलेंट कितना होता है। तो मान लो दो लैपटॉप को ऐसे पैरेलली जोड़ दिया और करंट दिया उनको, तो क्या लैपटॉप से होकर कोई करंट जाता? नहीं जाता। लेकिन बल्ब अगर दो लगा देंगे पैरेलली तो आगे करंट फ्लो करेगा, बिल्कुल फ्लो करेगा।
तो ऐसी परिस्थिति में रेजिस्टेंस इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा अगर दो बल्ब को लगा दिया गया? तो यहाँ पर आर इक्विवेलेंट जो होता है उसका फॉर्मूला होता है R equivalent is equal to one by R one plus one by R two. ठीक है, इसको अगर आप देखोगे तो ये हो जाएगा R equivalent is equal to R one R two divided by R one plus R two. ठीक है, इस फॉर्मूले को अगर आप याद रखोगे तो ये प्रश्न आसानी से बन जाएगा। यहाँ पर वैल्यू क्या है? यहाँ पर आर इक्विवेलेंट की वैल्यू दी हुई है 1.403, यानी 1.403 kilo ohm is equal to एक रेजिस्टेंस की वैल्यू दी हुई है, आर वन की वैल्यू दी हुई है 2 kilo ohm multiplied by R two divided by two plus R two. यहाँ पर are to को आप सॉल्व करेंगे और are to की वैल्यू आएगी 4.70 किलो ओम। ठीक है, आपको फॉर्मूला याद होगा, ये प्रश्न आसानी से बन जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, गर्म करने पर अर्धचालक का प्रतिरोध ऑप्शन से बढ़ता है, घटता है, वही रहता है, पहले बढ़ता है फिर घटता है, इनमें से कोई नहीं। देखिए, कोई अगर चालक है, कोई कंडक्टर है, तो उसको अगर आप हीट करते हो, बर्नर लगा दो नीचे से, ठीक है, उसको जब हीट करोगे तो उसके जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे उनकी एनर्जी बढ़ जाएगी। तो जब एनर्जी बढ़ जाएगी तो वो आपस में ही टकराने लगते हैं। इसकी वजह से उनकी स्पीड, जो उनका जो फ्लो का स्पीड है वो कम हो जाता है, यानी उनका जो प्रतिरोध है वो बढ़ जाता है। तो गर्म करोगे तो चालक का प्रतिरोध बढ़ जाए, चा, चालक का प्रतिरोध बढ़ जाएगा। ठीक है, इसका मतलब इससे होकर चालक जो है उससे जो मात्रा करंट की जाती थी अब उतनी मात्रा में करंट फ्लो नहीं करेगा, हो सकता है वो गर्म हो जाए। लेकिन अर्धचालक सेमीकंडक्टर्स, इनके साथ कहानी अलग है। इनके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे ही आप उनको गर्म करते हैं, नीचे से बर्नर लगा दो एक सेमीकंडक्टर के, तो वो उनके जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्री हो जाते हैं। अर्धचालक के इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डेड रहते हैं, जैसे ही आप उनको गर्म करते हैं इनके इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाते हैं, और जब इलेक्ट्रॉन्स फ्री हो जाते हैं तो ये आसानी से इनके थ्रू होकर करंट फ्लो करता है। इसका मतलब क्या होगा कि इसका प्रतिरोध जो है वह घटता है, प्रतिरोध घटता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो बढ़ जाता है और प्रतिरोध घट जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखें। अगला प्रश्न है फैराडे स्थिरांक क्या है? तो फैराडे स्थिरांक दोस्तों एक सार्वभौमिक स्थिरांक है, उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती है। ऑप्शंस में दिया गया है कि किसी चीज़ पर डिपेंड करता है, ना तो वो इलेक्ट्रोलाइट की मात्रा पर डिपेंड करता है, ना ही विद्युत धारा की मात्रा पर डिपेंड करता है, और ना ही विलेय के आयतन पर डिपेंड करता है। यह एक सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल कांस्टेंट है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? दोस्तों प्रकाश वर्ष हम जानते हैं कि प्रकाश एक सेकंड में करीब करीब तीन लाख किलोमीटर की दूरी तय करता है।
तीन लाख किलोमीटर की दूरी तय करता है। तो तीन लाख किलोमीटर की दूरी अगर एक सेकंड में तय किया तो एक साल में जो दूरी तय करेगा वही प्रकाश वर्ष होता है। ठीक है, देखने में ये समझ में आता है कि हो सकता है कि यह समय का मात्रक हो, लेकिन बेसिकली प्रकाश वर्ष एक दूरी का मात्रक होता है जो करीब करीब 9.35 या 34 ट्रिलियन किलोमीटर के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सा या कौन सी नहीं बदलती है? देखो प्रकाश है ना, प्रकाश यानी लाइट, लाइट एक पार्टिकल के रूप में भी आता है, एक वेव के रूप में भी पड़ते हैं। तो जब लाइट एक मीडियम से दूसरे मीडियम में गया, जैसे सपोज एक तालाब है, ऊपर से टॉर्च मार रहे हो, टॉर्च मारा किसी ने, तो लाइट वेव आगे बढ़ी, सरफेस पे टकराई, टकराने के बाद क्या हुआ, नीचे बैठा जो आदमी है उसको सेम इंटेंसिटी के साथ वो लाइट नहीं दिखाई देगी। नीचे कोई आदमी अगर तैर रहा है या बैठा हुआ है तालाब में, तो उसको ऊपर से टॉर्च मारोगे तो सेम स्पीड से लाइट उसके पास नहीं पहुंचेगी, डिस्पर्स हो जाएगी। इसका मतलब वेग और गति तो डेफिनेटली नहीं होगा, ये बदल जाता है। तरंग दैर्ध्य क्या होता है? तरंग दैर्ध्य होता है जैसे सपोज कोई वेव है तो वो एक बार फुल एम्पलीट्यूड में जाता है, फिर फुल निगेटिव में जाता है और फिर एक बार जीरो पर आता है। ये कंप्लीट साइकिल जो होती है, साइनसॉइडल वेव जो बनता है, इस पॉइंट से और इस पॉइंट के बीच की दूरी को हम एम्पलीट्यूड करते हैं, यानी तरंग दैर्ध्य करते हैं। यह दूरी नहीं बद-, यह दूरी भी बदल जाती है। जैसे ही आप एक एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाते हैं तो यह दूरी जो है वह बदल जाती है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अपवर्तनांक मीडियम के अनुसार बदल जाता है, यह भी नहीं होगा। आवृत्ति यानी एक सेकंड में कितने बार कण कंपन करेंगे, यह नहीं बदलती है। ठीक है, तो आप हमेशा देखेंगे जब भी ये प्रश्न आएगा तो आप आवृत्ति मारेंगे। देखें आगे बढ़ें, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग क्या होता है? विद्युत चुंबकीय तरंगें दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो होती हैं वह लाइट के वेव से ही चलती हैं, और लाइट का वेव कितना स्पीड कितना होता है, हमने अभी प्रीवियस में देखा क्वेश्चन में कि तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है। तो तीन लाख को कैसे लिखेंगे, three into ten to the power six kilometre per second. जैसे ही मीटर पर सेकेंड में देखेंगे तो ten to the power eight metre per second. ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न है, पहला आदमी जिसने चाँद पर अपना पैर रखा था वह कौन है? ऑप्शन में है Leonov, Neil Armstrong, Michael Collins, James Webb Allen, इनमें से कोई नहीं। कौन? देखिए अपोलो 11 जो स्पेसक्राफ्ट ऊपर गया था चाँद पर, अमेरिका ने भेजा था इसको, इसमें तीन लोग सवार थे। पहले थे नील आर्मस्ट्रांग, दूसरे थे बज एल्ड्रिन और तीसरे थे माइकल कॉलिंस। पहले जाना था बज एल्ड्रिन साहब को, कुछ प्रोग्राम में चेंजेस हुए, नील आर्मस्ट्रांग साहब पहले चले गए, इनके 10 मिनट बाद बज एल्ड्रिन साहब भी चाँद पर अपना पैर रखे। माइकल कॉलिंस जो चाँद के बाहर जो चक्कर लगा रहा था, जिस यान से इनको वापस आना था, वो कंट्रोल यान, कंट्रोल जो कंट्रोल रूम था, जो यान था, वो चाँद के बाहर चक्कर लगा रहा था चाँद की कक्षा में, तो वो उस पर बैठे हुए उसको कंट्रोल कर रहे थे। <coughs> सॉरी, तो Neil Armstrong is the right answer. अगला प्रश्न है, सबसे ज्यादा श्यानता किसमें होती है, विस्कोसिटी किसमें होती है, यानी लसलसापन किसमें होता है। श्यानता का मतलब होता है लसलसापन। तो श्यानता किसकी होती है सबसे ज़्यादा? हमने कभी भी देखा है, जल को भी हाथ में लिया है, वायु तो हम देख नहीं पाते हैं, हाथ में आता नहीं है। शहद को हमने हाथ में टच किया है, खून कई बार उंगली कट जाती है तो खून आ जाता है हाथ में। इन सब में सबसे ज़्यादा लसलसापन शहद में होता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा उष्मा का सबसे अधिक कुचालक है? देखिए इनमें जो ऑप्शन दिया हुआ है ये सारे उष्मा के सुचालक हैं, यानी ये उष्मा के साथ पॉजिटिवली रिएक्ट करते हैं। तांबा, सीसा, जस्ता, पारा, ये सभी गर्म करो तो ये गर्म होते हैं, उष्मा के सुचालक हैं, लेकिन इनमें से सबसे ज्यादा कुचालक पारा है। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मूल भौतिक राशि है? तो दोस्तों मूल भौतिक राशियाँ कुल टोटल सात होती हैं। ठीक है, ये सात राशियाँ कौन-कौन सी होती हैं हम देख लेते हैं। पहली राशि जो होती है वह है लंबाई, लेंथ, जिसको हम मीटर से डिनोट करते हैं। दूसरा है मास, जिसको हम केजी से डिनोट करते हैं। तीसरा है समय, जिसको हम सेकंड से करते हैं। तीसरा चौथा है टेम्परेचर, जिसको हम केल्विन से करते हैं। पांचवा है दोस्तों इलेक्ट्रिक करंट, जिसको हम एम्पियर से करते हैं। छठा है ज्योति तीव्रता, जिसको हम कैंडेला से करते हैं। और सातवां है हमारा पदार्थ का द्रव्यमान, जिसको हम मोल से करते हैं। तो ये सात हैं, इनकी ही सात मूल भौतिक राशियाँ हैं। मूल भौतिक राशियाँ वो राशियाँ होती हैं जो किसी अन्य भौतिक राशि से व्युत्पन्न नहीं होती हैं, डिराइव नहीं की जाती हैं। इसके अलावा बल, वेग, कार्य, ये सभी इन मूल भौतिक राशियों से डिराइव होकर बनाई जाती हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत धारा। अगला प्रश्न है, अनुदैर्ध्य तरंगों का उदाहरण क्या है? लॉन्गिट्यूडनल वेव, लॉन्गिट्यूडनल वेव का एग्जाम्पल। ऑप्शंस है रेडियो तरंग, ध्वनि तरंग, एक्स, एक्सरे, एक्स किरण और गामा किरण। देखिए अनुदैर्ध्य तरंग बेसिकली वो तरंगें होती हैं, जैसे मान लीजिए अगर कोई वेव ऐसे जा रही है तो इसकी गति की दिशा ये है और तरंग जो है उनका कंपन भी ऐसे ऐसे हो रहा है, ठीक है। इसी दिशा में कभी एक बार इधर जाता है, एक बार इधर, एक बार इधर, एक बार इधर, ऐसे ऐसे कंपन हो रहा है। तरंगों का कंपन गति की दिशा में है, उसको हम कहते हैं अनुदैर्ध्य तरंग। तो ध्वनि तरंग जो होता है वह एक अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, प्रकाश का वर्ण विक्षेपण संभव है, यानी प्रकाश को अलग अलग रंगों में, प्रकाश हम जानते हैं कि सात रंगों से मिलकर बना है व्हाइट लाइट, तो इन सातों रंगों को, एक व्हाइट लाइट को सातों रंगों में तोड़ देना, यह प्रिज्म के द्वारा पॉसिबल होता है, यह हम जानते हैं। ऑप्शन काफी आसान प्रश्न है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने मेल खाते हैं? देखिए ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार और बहुत सारे एग्जाम्स में बीपीएससी ने पूछा है। एक फॉर्मूला याद रखिए आप, ये प्रश्न आपसे कभी नहीं छूटेगा। फॉर्मूला होता है कि कोई भी दो जैसे पैमाने हैं सेल्सियस, फ़ारेनहाइट, केल्विन, ठीक है, उनकी न्यूनतम वैल्यू क्या है और उनका रेंज क्या है, आपको ये याद रखना है बस। जैसे डिग्री सेंटीग्रेड की न्यूनतम वैल्यू क्या है, मिनिमम, मिनिमम वैल्यू है जीरो डिग्री, और इसका रेंज क्या है, रेंज है इसका हंड्रेड डिग्री, ठीक है। अच्छा, पूछ रहा है फ़ारेनहाइट, फ़ारेनहाइट का मिनिमम वैल्यू क्या होता है, थर्टी टू डिग्री, और इसका रेंज कितना होता है, 180 डिग्री। कैसे? क्योंकि जो स्केल होता है वह सेल्सियस पैमाने पर जीरो से हंड्रेड का स्केल होता है और फ़ारेनहाइट पैमाने पर बत्तीस से दो सौ बारह का स्केल होता है, ठीक है। तो बत्तीस से दो सौ बारह हो गए वन एटी और जीरो टू हंड्रेड हो गए हंड्रेड। अब आते हैं फॉर्मूला पर। जो फॉर्मूला है वह है जो वैल्यू दी हुई है सेंटीग्रेड की, इसमें से इसका मिनिमम वैल्यू हम घटा लेंगे, डिवाइड कर देंगे इसके रेंज से। ये बराबर होता है दूसरा जो पैरामीटर होता है उसकी वैल्यू, इसमें से उसका मिनिमम वैल्यू घटा लेंगे और डिवाइड कर देंगे उसके रेंज से। इस फॉर्मूले को आप याद रखें। मान लो यहां पर अगर केल्विन दे दिया तो क्या करेंगे, तो केल्विन का भी मिनिमम वैल्यू हम पता करेंगे कितना होता है और केल्विन में रेंज कितना होता है। उसी तरह से यहाँ के हो जाएगा माइनस केल्विन का मिनिमम वैल्यू और केल्विन का रेंज हो जाएगा, अगर केल्विन पूछता है तो। तो ये फॉर्मूला अगर आपको याद है, मिनिमम वैल्यू याद है और रेंज अगर आपको याद है तो आप डेफिनेटली इस प्रश्न को हल कर पाएंगे। हालांकि ये प्रश्न काफ़ी आसान है। सेल्सियस और फ़ारेनहाइट पैमाने माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर मेल खाते हैं। आप इसमें क्या करेंगे, यहाँ सी और एफ की वैल्यू मान लेंगे कि एक्स है, तो सपोज अगर ये दोनों वैल्यू एक्स हो जाती हैं तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स बाई हंड्रेड Is equal to x minus thirty two divided by one eighty. इसको आप x की वैल्यू के लिए सॉल्व करें और आपको वैल्यू मिल जाएगी minus forty degree centigrade. Minus forty degree centigrade नहीं, माइनस फोर्टी डिग्री, इस, इस तापमान पर दोनों सेम मेल खाते हैं, माने minus forty degree centigrade is equal to minus forty degree Fahrenheit. अब देखते हैं लेंस की क्षमता किसमें नापी जाती है। लेंस की क्षमता बेसिकली नापी जाती है डायोप्टर में। लेंस की क्षमता जो है डायोप्टर क्षमता या फोकल लेंथ जो लेंथ की होती है उसका रेसिप्रोकल होता है, यानी क्षमता, लेंस की जो क्षमता होती है वह one by focal, one by focus होता है, यानी फोकस की जो दूरी उसकी होती है उसका वन बाई फोकस इज क्षमता। ये आप याद रखें इस फार्मूला को, और इसको हम डायोप्टर में माप मापते हैं। अगला प्रश्न है, चिकित्सा स्थितियों का निदान करने के लिए एमआरआई में किसका उपयोग नहीं होता? तो मैग्नेटिक, मैग्नेटिक रेजोनेंस करके इसका फॉर्म, फुल फॉर्म होता है। इसमें मैग्नेटिक वेव्स का यूज़ किया जाता है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग करके इसका होता है। इसमें चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक है तो डेफिनेटली आएगा, रेडियो किरणें भी आती हैं, गामा किरणें को भी यूज़ किया जाता है, एक्सरे का इसमें यूज नहीं किया जाता है, एमआरआई में एक्सरे का यूज नहीं होता है। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक्स किरण। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, जब एक ध्वनि तरंग एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो वह राशि जो अपवर्तित रहती है। देखिए दोस्तों, मैंने कहा था वह प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। आवृत्ति अपवर्तित रहती है। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष मात्रक है। देखिए यह भी प्रश्न रिपीट हुआ है, प्रकाश वर्ष मात्रक है किसका? दूरी का। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कण आवेश रहित कण है? ऑप्शन है अल्फा कण, न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन। देखिए कोई भी नाभिक, किसी भी एटम का जो न्यूक्लियस होता है नाभिक होता है। यहां पर दो कण रहते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और इलेक्ट्रॉन जो होता है वो कक्षा में चारों ओर चक्कर लगाते रहता है। इनके ऊपर जो आवेश है उसको देखते हैं, प्रोटॉन पे पॉजिटिव आवेश रहता है, न्यूट्रॉन पे कोई आवेश नहीं रहता है, और इलेक्ट्रॉन पे माइनस निगेटिव आवेश रहता है, और अल्फा कणों पे दो पॉजिटिव आवेश रहते हैं। तो पूछता है आवेश रहित कण कौन सा है, तो आवेश रहित है न्यूट्रॉन। अगला प्रश्न है, ओम मीटर मात्रक है। ओम मीटर दोस्तों मात्रक है प्रतिरोधकता का। ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक है ओम, आवेश का मात्रक है कूलाम, और चालकत्व का मात्रक है सीमेंस।
आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। दाब का मात्रक क्या है? अच्छा, ऑप्शन में दिया हुआ है किलोग्राम वर्ग पर सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर, किलोग्राम पर, पर मिलीमीटर, किलोग्राम पर सेंटीमीटर, किलोग्राम पर घन सेंटीमीटर। सबसे पहले देखते हैं कि दाब है क्या। दाब होता है दोस्तों, दाब जो होता है वह फोर्स बाई एरिया होता है, यानी pressure is equal to force by area. अच्छा, force F is equal to M A हमने पढ़ा है न्यूटन का सेकेंड लॉ से। एम की वैल्यू क्या होती है? केजी, और ए की वैल्यू क्या होती है? Metre per second square, acceleration, ठीक है। एरिया किसमें लिखेंगे? एरिया आएगा मीटर स्क्वायर में। अब हम आ जाते हैं दाब पे, यानी दाब का मात्रक क्या हो जाएगा? KG metre per second square divided by metre square. तो ये मीटर से एक मीटर गया, क्या हो जाएगा? KG per metre per second square. देखो ये ऑप्शन में है KG per metre per second square, KG वर्ग यहां पर भी नहीं है, यहां पर भी नहीं है, यहां पर भी नहीं है। इसका मतलब ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। I hope आपको क्लियर होगा। अगला प्रश्न है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर कब तक पहुंचता है? दोस्तों आठ मिनट में पहुंचता है, इसे याद रखेंगे, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। इसको कैलकुलेट भी कर सकते हैं। सूर्य से दूरी कितनी है? पंद्रह करोड़ किलोमीटर। लाइट की स्पीड कितनी है? तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड। दोनों में डिवाइड कर दीजिए, आठ मिनट आ जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? ऑप्शन है बल, दाब, त्वरण, वेग। देखिए अदिश राशि वह होती है जिस राशि में उसको बताने के लिए मैग्नीट्यूड की आवश्यकता केवल सफिशिएंट होती है, उसको बताने के लिए डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती है। अब जैसे वेग है, वेग को बताने के लिए हमको स्पीड की भी जरूरत पड़ेगी और वेग को बताने के लिए हमको डायरेक्शन की भी जरूरत पड़ेगी। त्वरण है तो किस दिशा में गति में परिवर्तन हो रहा है इसकी जानकारी हमको रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो वेग और त्वरण तो डेफिनेटली ये सदिश राशियां हैं। इसके अलावा अगर आप बल की बात करें तो बल किस दिशा में लगता है, यह भी बल की भी दिशा फिक्स होगी कि बल किस दिशा में लग रहा है। दाब, प्रेशर जो है वो चूंकि एक एरिया पे लगता है तो वो फिक्स नहीं होता है, उसको बताने के लिए हमको जरूरी नहीं है कि वहां पे दाब किस दिशा में लग रहा है। तो दाब एक अदिश राशि है। दाब को हमने अभी देखा फोर्स अपॉन एरिया।
आगे बढ़ते हैं। आई होप क्लियर है कि दाब में किसी दिशा की डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है। दाब एक एरिया पे लगाया जाता है, जो कि जब दाब आप लगाएंगे, किसी चीज़ को आप दबाएंगे तो वो चारों दिशाओं में वो वेग, वो उसका प्रेशर लगता है, तो कि कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं होता है, ठीक है। बल आप लगाते हैं तो एक फिक्स डायरेक्शन में आप किसी चीज़ पे बल लगाते हैं। वेग जो वेलोसिटी होती है वो किसी फिक्स डायरेक्शन में होती है। त्वरण जो होता है वो किसी फिक्स डायरेक्शन में होता है, लेकिन दाब कई डायरेक्शंस में पॉसिबल हो जाता है किसी चीज़ पर अगर प्रेशर लगाया जाता है तो, इसलिए वह एक अदिश राशि होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राशि का मात्रक नहीं है? ऑप्शन हैं प्रतिबल, विकृति, बल और दाब। देखिए, विकृति को छोड़ के बाकी सबके मात्रक हैं। इनके मात्रक कौन है? आप एक टेबल बनाएं, टेबल में लिखें कि राशि और उसका मात्रक क्या है, आपको याद रखना होगा। विकृति दरअसल अगर आप देखें तो एक एक करके मैं बता ही देता हूं। प्रतिबल जो है, प्रतिबल यानी इसको हम स्ट्रेस कहते हैं, प्रतिबल को स्ट्रेस कहते हैं। और स्ट्रेस जो होता है वह सॉरी बल बटा क्षेत्रफल होता है, यानी फोर्स अपॉन एरिया होता है। तो ये क्या हो जाएगा, न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर। तो ये क्या हो गया, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। प्रतिबल का मात्रक हो गया। बल का मात्रक क्या होता है? बल होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण, F is equal to M A हमने पढ़ा है। तो मास इज के जी और acceleration metre per second square निकल गया इसका भी मात्रक। इसके बाद होता है दाब। तो दाब हमने देखा है, दाब इज बल, बल बटा क्षेत्रफल, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। दाब और स्ट्रेस इसका मात्रक सेम होता है, ठीक है। विकृति क्या होती है? अब जैसे मान लो कोई चीज है, कोई चीज है जिसका वॉल्यूम कुछ है, तो वॉल्यूम अगर, अगर मीटर क्यूब में वॉल्यूम है और पहले था 10 मीटर क्यूब, अब बाद में उसको पिचका उचका दिए और उसको कर दिए हम 5 मीटर क्यूब का, तो अल्टीमेटली विकृति कितने की आई? विकृति को डिवाइड कर देंगे तो ये मीटर, ये ऑप-, ये जो है ये कट जाएंगे, तो बचेगा क्या? कुछ भी नहीं, यूनिट, यूनिटलेस हो जाएगा, ठीक है। तो कितना विकृति आया वो हम केवल क्वांटिटेटिव इसका मेजर होता है, कोई भी मात्रक इसमें नहीं लगता है, तो विकृति का कोई मात्रक नहीं होता।
अगला प्रश्न है, वायु में ध्वनि तरंगें क्या होती हैं? हमने अभी देखा है ध्वनि तरंगें अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं। अगला प्रश्न है 50 डिग्री सेंटीग्रेड का मान फ़ारेनहाइट स्केल में क्या है? दोस्तों, इसके ठीक पहले वाले प्रश्न में, पहले वाले सेक्शन में मैंने बताया था, फॉर्मूले को याद रखना है, डिग्री सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट में चेंज करना है, तो फॉर्मूला लगाएंगे C minus zero divided by hundred is equal to F minus thirty two divided by one eighty. यहाँ पर सी का वैल्यू रख देना है फिफ्टी, तो fifty by hundred is equal to F minus thirty two divided by one eighty. Divide कर दो, ये ये हो गया जीरो से जीरो गया पाँच दो, और ये डिवाइड हो गया <coughs> सॉरी नाइन्टी, ये नाइन्टी जाएगा इधर और ये थर्टी टू इसमें ऐड हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा एक सौ बाईस डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, याद रहेगा। ये फॉर्मूला याद रखोगे तो आपको हमेशा से ये प्रश्न ये प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों को बनाने का एक ही तरीका है, फॉर्मूले को याद रखना। अगला प्रश्न है, हर्ट्ज में क्या नापा जाता है? हर्ट्ज में आवृत्ति नापी जाती है। अगला प्रश्न है, विद्युत धारा किस उपकरण से नापी जाती है? तो विद्युत धारा दोस्तों एमीटर से नापी जाती है। एक चार्ट बनाए जिसमें उपकरण का नाम और किस उपकरण से नापा जाता है उस, उसको बना के रखें, और राशियों को किसमें व्यक्त किया जाता है इसका भी एक चार्ट बना के रखें। ऐसे प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं कि किस चीज़ में क्या नापा जाता है और किस उपकरण से नापा जाता है, तो ये प्रश्न आपको आसानी से बन जाएंगे। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, विद्युत शक्ति की इकाई है। देखिए फिर से आ गया, विद्युत शक्ति की इकाई क्या है? तो एम्पियर है। ठीक है, सॉरी विद्युत शक्ति की इकाई पूछ रहा है, तो विद्युत शक्ति की इकाई नहीं है, विद्युत धारा की इकाई एम्पियर है। ठीक है, तो शक्ति की इकाई क्या है? विद्युत शक्ति की इकाई वॉट है। अभी इसके पहले विद्युत धारा की इकाई पूछा था, इसका मतलब वो बार बार इकाई पूछता है कि राशि को किसमें व्यक्त किया जाता है। अभी प्रीवियस में पूछा उसने आवृत्ति किसमें व्यक्त किया जाता है, इसमें पूछा विद्युत शक्ति की इकाई क्या है, इसका आंसर होगा वॉट. तो एक चार्ट बनाना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा जिसमें आप ये सारी चीज़ों को बना लें और आप इसको कंठस्थ कर लें। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला प्रश्न। विद्युत धारा की इकाई, देखिए फिर से आ गया विद्युत धारा की इकाई। ये प्रश्न बार बार पूछे गए हैं एग्जाम्स में। विद्युत धारा की इकाई एम्पियर है। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है, दृष्टि की खराबी निकट दृष्टि के नाम से जाना जाता है। देखिए हाइपरमेट्रोपिया, ग्लूकोमा, प्रास्टोपिया और मोतियाबिंद, ये अलग-अलग दृष्टि दोष हैं। हाइपरमेट्रोपिया निकट दृष्टि दोष को, हाइपरमेट्रोपिया को हम कहते हैं दूर दृष्टि दोष। इन नामों से आप कंफ्यूज मत होइए। जब कहा जाएगा दूरदृष्टि दोष, इसका मतलब यह है कि आपको नज़दीक की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। जब कहा जाएगा दूरदृष्टि दोष तो आपका इसका मतलब होता है कि दूर की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। निकट दृष्टि दोष में दूर की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं और दूर दृष्टि दोष में निकट की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। ठीक है, तो इसका निकट दृष्टि दोष को हम कहते हैं मायोपिया, जो ऑप्शन में नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ई। दूर दृष्टि दोष अगर देगा तो इसका आंसर हो जाएगा हाइपरमेट्रोपिया। ठीक है, दूर दृष्टि दोष का, दूर दृष्टि का ये हाइपरमेट्रोपिया हो जाएगा। निकट दृष्टि का क्या हो जाता है? मायोपिया। ठीक है, अगला प्रश्न है, एक वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर मापने पर 100 न्यूटन आता है, चंद्रमा के सतह पर मापने पर क्या आएगा? देखिए, भार जो है, वेट, वेट जो है वह जो गुरुत्वाकर्षण है उस पर डिपेंड करता है। तो धरती का जो गुरुत्वाकर्षण है वह मून के गुरुत्वाकर्षण का 6 गुना है। यानी मून पे जो चीज़ 1 किलो की होगी वह धरती पर आएगी तो 6 किलो की हो जाएगी। तो अगर धरती पर कोई चीज़ 100 न्यूटन का है तो मून पर कितने का होगा? इसको 6 से डिवाइड कर दो, 16.7 के करीब आएगा। अगला प्रश्न है, एलईडी यानी प्रता, एलईडी लाइट एमिटिंग डायोड कहते हैं, प्रकाश उत्सर्जक डायोड के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? गलत पूछ रहा है। एलईडी प्रकाश स्रोत ऊर्जा की कम खपत करते हैं, बिल्कुल सही बात है। अगर ये नहीं कम खर, कम खपत करते तो भारत सरकार बेचती क्यों उजाला स्कीम के तहत? नहीं। अगला अगला ऑप्शन है, एलईडी प्रकाश बल्बों से अधिक अवधि तक कार्य करते हैं, बिल्कुल कार्य करते हैं, जल्दी फ्यूज नहीं होते हैं ये। एलईडी में पारा प्रयुक्त होता है जो मनुष्यों के लिए हानिकारक है। जी नहीं, सीएफएल में पारा प्रयुक्त होता है, मरकरी, जो हम लोग मरकरी नाम से ही कहते थे, जो रॉड आती थी बड़ी वाली लंबी वाली पहले के टाइम में, आज के डेट में तो एलईडी वाली रॉड आती है। अगला प्रश्न, अगला ऑप्शन है, एलईडी का ट्रैफिक सिग्नलों, सिग्नलों के लाइट में उपयोग किया जाता है। तो बिल्कुल एलईडी का उपयोग किया जाता है ट्रैफिक सिग्नल के लाइट में। तो इसमें गलत ऑप्शन क्या है? एलईडी में पारा का प्रयोग होता है, ये ऑप्शन गलत है। ठीक है, एलईडी में पारा का प्रयोग नहीं होता है, सिंपल डायोड्स होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा लाइट इमिट करते हैं। अगला प्रश्न देखें, अगला प्रश्न है, सौर भट्टी में क्या यूज होता है? तो सौर भट्टी नाम से सोचो कि सूरज की रोशनी को एक ऐसी तरह से कॉन्सेंट्रेट कर देना जिससे काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हीट प्रोड्यूस हो। तो ऐसी परिस्थिति में क्या चीज़ यूज करेंगे? या तो कॉन्वेक्स लेंस यानी उत्तल लेंस का यूज करेंगे, लेकिन अगर दर्पण का यूज कर रहे हैं तो अवतल दर्पण का यूज करेंगे। इससे क्या होगा कि जो किरणें हैं इस दर्पण से टकराकर और एक जगह कॉन्सेंट्रेट हो जाएंगी। जैसे मान लो यहाँ से टकराई और यहाँ कॉन्सेंट्रेट हो गई, यहाँ से टकराई और यहाँ कॉन्सेंट्रेट हो गई। इससे क्या होगा, यहाँ पर जब कॉन्सेंट्रेशन सूरज की रोशनी का बढ़ेगा तो यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में गर्मी पैदा होगी भट्टी की तरह से। अगला प्रश्न है, अति सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? माइक्रोस्कोप, बताने की आवश्यकता नहीं है, बच्चा बच्चा जानता है। अगला प्रश्न है, अल्ट्रासोनिक तरंगें 20 किलो हर्ट्ज से कम आवृत्ति की होती हैं, 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा आवृत्ति की ध्वनि तरंगें हैं, 20 हर्ट्ज 20 किलो हर्ट्ज के बीच की ध्वनि तरंगें हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगें, बेसिकली अल्ट्रासोनिक तरंगें विद्युत चुंबकीय तरंगें। देखें आगे, दृश्य स्पेक्ट्रम तरंग दैर्ध्य की सीमा क्या है? तो इसकी सीमा अलग अलग जगह पे अलग अलग दिया हुआ है, बट स्टैंडर्ड 3900 एंगस्ट्रॉन से 7600 एंगस्ट्रॉन के बीच में है, इसे आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, सौर विकिरण निम्न में से किस परास में दिखता है? तो सौर विकिरण 400, अभी पिछले पीरियड में देखो 3900 से लेकर 7600 था, इसी के आसपास वाला होगा ये। तो आसपास वाला कौन सा है? 700 नैनोमीटर से लेकर 400 नैनोमीटर से लेकर 700 नैनोमीटर, इसी में ये दिखता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखें, राडार का आविष्कारक कौन था? तो राडार क्या करता है? रेडियो वेव्स भेजता है, और जैसे राडार में एक इतना बड़ा यंत्र होता है, वो क्या करता है, वह रेडियो वेव्स को पूरी सभी दिशाओं में भेजता है, वो घूमते रहता है और सभी दिशाओं में भेजता है। और जैसे कोई आकाश में मान लो काफ़ी ऊंचाई पे भेजेगा, अब धरती से आधा किलोमीटर ऊपर तो बहुत कम चांसेस हैं कि कोई घर बना हो, तो वहाँ पे सिग्नल्स भेजे जा रहे हैं और वहाँ पर सपोज एक किलोमीटर ऊपर दो किलोमीटर कोई वस्तु उससे टकरा गई उस वेव से, तो वो तुरंत वहाँ पे नोटिस करके बता देता है कि भाई इतने किलोमीटर पर एक ऑब्जेक्ट वहाँ पर घुमा घूम रहा है, जो किस डायरेक्शन में जा रहा है वो भी बता देता है। इसका आविष्कार किसने किया था? रॉबर्ट वाटसन ने किया था। अगला प्रश्न है, इनमें से रक्त दाब का मापक यंत्र कौन है? तो ब्लड प्रेशर को जो जिस मशीन से नापा जाता है इसको हम कहते हैं स्फिग्मोमैनोमीटर। ठीक है, स्फेरोमीटर से स्फेयर का एरिया नापते हैं, एनीमोमीटर से वायु का स्पीड नापते हैं या एयर वेलोसिटी नापते हैं, एमीटर से विद्युत करंट नापते हैं, इलेक्ट्रिक करंट नापते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग होता है? यूरेनियम, तांबा, एल्यूमिनियम, लोहा। देखो तांबा, लोहा, एल्यूमिनियम, इससे होकर विद्युत क्रॉस पास किया जाता है, एक दूसरे से दूसरी जगह प्रवाहित किया जाता है। लेकिन जब बात आती है उत्पन्न करने की तो यूरेनियम को यूज किया जाता है, जो न्यूक्लियर रिएक्शन में जो वहाँ पर जो फ्यूजन और की जो घटनाएँ होती हैं, फ्यूजन की घटनाएँ होती हैं, वहाँ पर यूरेनियम का यूज किया जाता है न्यूक्लियर रिएक्टर्स में। अगला प्रश्न है, चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो चुंबकीय सुई जो है वो हमेशा नॉर्थ की तरफ संकेत करती है। अगला प्रश्न देखते हैं, श्वेत प्रकाश को नली में कैसे पैदा करते हैं? श्वेत प्रकाश को नली में फाइबर को गर्म करके पैदा करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, कमरे को ठंडा किया जा सकता है? ऑप्शंस में है पानी के बहने से, रसोई गैस से, संपीड़ित गैस को छोड़ने से, ठोस को पिघलाने से। अच्छा, रसोई गैस से गर्म कर ठंडा किया जा सकता है क्या? महकने लगेगा, सब कोई भाग जाएगा, ठंडा तो होगा नहीं। पानी के बहने से, पानी को बहा दो अगर कमरे से होकर तो गर्मी कुछ हद तक कम हो जाएगी, लेकिन ठंडा तो नहीं होगा। ठोस को पिघलाने से तो और ठोस कैसे पिघलेगा? जब गर्म करोगे तो जब ठोस को पिघला रहे हो तो इसका मतलब क्या हुआ कि गर्मी ऑलरेडी दे रहे हो, तो ये भी ऑप्शन नहीं। हाँ, संपीड़ित गैस को छोड़ने से डेफिनेटली कमरे को ठंडा किया जा सकता है, इसलिए ये ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश में सात रंग होते हैं, रंगों को अलग-अलग करने का तरीका क्या है? तो फिर एक प्रिज्म लगा दो, रंगों को अलग-अलग कर दो। फिल्टर से कर सकते हो क्या? फिल्टर से कर सकते हैं, लेकिन ये जो फिल्टर लिखा है ऑप्शन में, इस फिल्टर से जो ऑप्शंस वाला फिल्टर है इससे नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर चूंकि प्रिज्म दिया हुआ है इसलिए प्रिज्म से ही कर सकते हैं। और ये उस वक्त का प्रश्न है, आप, आपने ध्यान दिया होगा, इसमें वो ऑप्शन ई नहीं है। इसका मतलब ये उस वक्त का नहीं है जब, जब से ये ई वाला ऑप्शन आया है बीपीएससी के एग्जाम में, ठीक है। तो उस वक्त चार ही ऑप्शन आते थे और चार में ये प्रिज्म दिया है तो वो ऑप्शन ही करेक्ट होगा। पौधों से रंगों को अलग कर सकते हैं, नहीं, रंगों को अलग अलग नहीं किया जा सकता, ये तो ऑप्शन ही नहीं होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, लोलक की काल अवधि द्रव्यमान के ऊपर डिपेंड करती है, लंबाई के ऊपर डिपेंड करती है, समय के ऊपर निर्भर करती है, तापक्रम के ऊपर निर्भर करती है। लोलक को अंग्रेजी में पेंडुलम कहते हैं। पता नहीं लोलक आप लोग समझ पाएंगे नहीं, पेंडुलम आप आसानी से समझ पाएंगे। कोई चीज है, इसको रस्सी से बांध दो और लटका दो और इसको यहां से फोर्स लगाओ तो वो क्या करेगा, ऐसा ऐसा मूव करेगा, यहां जाएगा, यहां जाएगा, ऐसे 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 करेगा मूव। तो इसकी जो कालावधि है, यानी एक बार यहां से यहां जाके, यहां जाके और वापस यहां आना, इसको एक कालावधि कहते हैं। यह डिपेंड करती है इसकी लंबाई पे।
यानी जो इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है वहाँ से लेके जो इसका जहाँ पर ये बंधा होता है इसकी लंबाई जो होती है ना, इस लंबाई पे इसकी गति डिपेंड करती है। ठीक है। अच्छा एक चीज़ और, अगर सपोज कोई झूला झूल रहा है मान लो, और झूला झूल रहा है और बैठा हुआ है और वो झूला झूल रहा है, तो वहाँ पे उसकी कालावधि क्या होगी? वहाँ पे उसकी कालावधि कम होगी। जैसे ही उसकी कालावधि बढ़ाना हो तो क्या करेंगे, इसको बोलो खड़े हो जाओ। जब ये खड़ा हो जाएगा तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी क्या हो जाएगी, ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाएगी, लंबाई कम हो जाएगी, टाइम पीरियड कम लगेगा। ठीक है। अगला प्रश्न है, तैरने के तालाब में तैरने से मनुष्य की त्वचा दल जल जाती है। प्रश्न कुछ अजीब लिखा हुआ है, लेकिन ये जल जाती है क्लोरीन के कारण। पानी में जब क्लोरीन डालते हैं, क्लोरीन के आ, आ, डालते हैं पानी को शुद्ध रखने के लिए, तो इसके कारण शरीर में जब क्लोरीन लगता है, सनलाइट में आता है, तो वो जलने वाला इफेक्ट आ जाता है। अगला प्रश्न है, जब वैद्युत ऊर्जा गति में परिवर्तित होती है तब क्या होता है? ऑप्शन से ऊष्मा की कोई हानि नहीं होती है, 50% ऊष्मा की हानि होती है, 30% की हानि होती है, 80%। देखिए, जो ऊर्जा का संरक्षण का सिद्धांत है वह कहता है कि ऊर्जा की न तो ऊर्जा को न तो बनाया जा सकता है न तो मिटाया जा सकता है। ऊर्जा केवल फॉर्म में, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज हो जाती है। तो जब वैद्युत इलेक्ट्रिक एनर्जी को आप काइनेटिक एनर्जी में चेंज करोगे, गति ऊर्जा में चेंज करोगे, तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, कोई ऊष्मा की हानि नहीं होगी। ठीक है, आगे देखें, 100 डेसिबल शोर का प्रबलता स्वर संगत होगा मात्र श्रव्य ध्वनि से, आम बातचीत से, एक शोरगुल वाली सड़क, एक मशीन शॉप से। देखिए 100 डेसिबल बहुत साउंड होता है और यह केवल एक मशीन शॉप से आता है। अगला है, एक क्षैतिज वृत्त में स्थिर चाल से घूम रहे पिंड के लिए निम्न में से कौन सा स्थिर रहेगा? इस प्रश्न को समझिए कि एक सर्कल में एक पिंड घूम रहा है, एक कोई चीज घूम रही है। जब ये चीज घूम रही है तो डेफिनेटली यहाँ पर, अच्छा वेग क्या होता है, वेग में दिशा भी होती है। तो जब ये सर्कल में घूम रहा है तो वेग में डेफिनेटली चेंज हो रहा है, क्योंकि इसकी दिशा तो बदलते जा रही है हर बार। इसका मतलब वेग स्थिर नहीं रहेगा। अगर ये स्पीड होता तो हम कह सकते थे कि हाँ स्पीड स्थिर हो सकता है, लेकिन ये वेग है तो वेग में दिशा होती है और ये चूंकि सर्कल में घूम रहा है तो इसकी दिशा हर पल चेंज हो रही है। अगर ये एक्सेलरेट नहीं करेगा तो ये घूमेगा नहीं, क्योंकि ये सर्कल में घूम रहा है। ठीक है, तो इसका भी स्थिर, इसका भी स्थिर होना बहुत मुश्किल है। अभिकेंद्रीय बल हर पल चेंज हो रहा है, क्योंकि एंगल जो बनता है वह एंगल चेंज होते जाता है सेंटर से। ठीक है, हर अलग-अलग एंगल पे अलग-अलग बल लगता है। अभिकेंद्रीय बल जो होता है वह अंदर की तरफ लगता है। गतिज ऊर्जा ये नहीं चेंज होता है। गतिज ऊर्जा का जो फॉर्मूला होता है one by two M V square होता है।
अगर आप देखें तो गतिज ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? गतिज ऊर्जा। अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर आ, ऐसा कंफ्यूजन ना हो कि one by two M V square अगर है तो गतिज ऊर्जा में तो सर एम वी बोलोगे कि वी तो वेलोसिटी होगा। यहाँ वी वेलोसिटी नहीं होगा, वी स्पीड होगा, मास इनटू स्पीड, ठीक है। तो यहाँ पर मास तो बदल नहीं रहा, आप किसी भी चीज़ को कितना भी सर्कल में घुमाओ उसके द्रव्यमान में कोई कमी नहीं है, उसकी स्पीड उतनी है, हाँ वेलोसिटी उसकी चेंज हो रही है, ठीक है। तो गतिज ऊर्जा जो है वह एक तरह से स्थिर रहती है। I hope ये कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगला देखते हैं, ऑडियोमीटर क्या नापता है? ऑडियोमीटर नाम से ही स्पष्ट है, ऑडियोमीटर ध्वनि की तीव्रता नापता है। ऊंचाई कैसे नापते हैं? अल्टीमीटर से, वायुमंडलीय दाब, बैरोमीटर से, और हृदय गति, इसको भी आ, हमने देखा है। हृदय की गति को नापने के लिए जैसे सिग्नोफैनोमीटर हम यूज़ करते हैं ब्लड प्रेशर नापने के लिए, तो हृदय गति को नापने के लिए क्या यूज़ करते हैं मुझे एग्जैक्टली ध्यान में नहीं आ रहा है, बट आप इसको ध्यान में रखेंगे। एक चार्ट बना लेंगे किससे क्या मेजर किया जाता है। बेस्ट है कि आप किसी बुक में जाएं और उस बुक में अगर चार्ट दिया हुआ है तो उस चार्ट को अच्छे से याद कर लें, ठीक है। अगला प्रश्न है, यदि बल को न्यूटन में और दूरी को मीटर में प्रदर्शित किया जाए तो किए गए कार्य को प्रदर्शित किया जाएगा। कार्य को प्रदर्शित किया जाएगा दोस्तों जूल में। देखिए वर्क जो होता है ये होता है बल गुणे विस्थापन, यानी force, work is equal to force into displacement, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, बल को न्यूटन में और दूरी को यानी डिस्प्लेसमेंट को मीटर में, तो ये क्या होगा, न्यूटन मीटर। और न्यूटन मीटर इसमें ऑप्शन में दिया है क्या, नहीं दिया है। ऑप्शन में क्या दिया है, जूल। तो जूल जो है ये करेक्ट आंसर होगा। इसका एसआई मात्रक जो होता है वह जूल होता है, ठीक है। अगला देखें, निकट दृष्टि दोष किसके प्रभाव से उपचारित किया जा सकता है। निकट दृष्टि दोष जैसा मैंने कहा था मायोपिया, जिस निकट दृष्टि दोष में दूर की चीजें नहीं दिखाई देती हैं और इसको करेक्ट करने के लिए अवतल लेंस का यूज किया जाता है, ठीक है। उत्तल लेंस का यूज किया जाता है हाइपरमेट्रोपिया को ट्रीट करने के लिए, यानी दूरदृष्टि दोष जिसमें निकट की चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं। ज़्यादातर करके निकट दृष्टि दोष युवाओं में होता है और दूरदृष्टि दोष जो होता है वह बूढ़े लोगों में होता है, अधेड़ लोगों में होता है। उत्तल लेंस का उपयोग दूरदृष्टि दोष को उपचार में किया जाता है। बाईफोकल लेंस इन दोनों का उपयोग जो है वह पर प्रेस बायोपिया और एस्टीमैग्नेटिज्म में यूज़ करते हैं बेलनाकार लेंस को। बाईफोकल को जनरली प्रेस बायोपिया में यूज़ करते हैं। ठीक, इसका करेक्ट आंसर होगा अवतल लेंस। अगला प्रश्न है, प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो हमने देखा है प्रकाश वर्ष का संबंध दूरी से है। अगला प्रश्न है, वह उपकरण जो ईंधन के ओर रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो देखो, सांद्रता सेल, ईंधन सेल, गैल्वेनिक सेल, बी और सी दोनों, इसमें फ्यूल सेल जो है, ईंधन सेल, वह ईंधन की रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। ईंधन सेल एक विद्युत रासायनिक सेल होता है जो ईंधन से प्राप्त रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। इसके कई प्रकार होते हैं, जैसे फॉस्फोरिक एसिड ईंधन सेल, ठोस ऑक्साइड ईंधन सेल वगैरह वगैरह। गैल्वेनिक सेल भी एक विद्युत रासायनिक सेल है जो स्वतः रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। इसका उदाहरण है डेनियल सेल। ठीक है, आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है, स्वचालित कारों में सामान्यतः कौन सा तेल लगता है? चाहे कोई भी कार हो, अगर तेल लगेगा तो वो पेट्रोल ही लगेगा, डीजल ही लगेगा। अगला प्रश्न है, स्टीम इंजन कैसे चलता है? तो स्टीम इंजन ऊष्मा से चलती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, वातानुकूलित यंत्र से किस कारण ठंडक होती है? गैस को दबाने व मुक्त करने से, जल के वाष्पीकरण से, जल को दबाने से, ठोस को दबाने से। देखिए, अगर आप एयर कंडीशनिंग अगर सिस्टम आपने पढ़ा है कभी भी, तो आपको ये चीज़ मालूम होगा कि एयर कंडीशनिंग में जब कंडेंसर के बाद हम जाते हैं तो वहाँ पर एक प्रेशर वॉल्व होता है। प्रेशर वॉल्व का काम क्या होता है, जो रेफ्रिजरेंट फ्लो करता है पाइप से, वो क्या करता है, पहले उसको कस के दबाता है और फिर उसको रिलीज कर देता है। ठीक है, कंप्रेसर से कंप्रेस करते हैं, कंप्रेसर से कंप्रेस करते हैं और प्रेशर वॉल्व से प्रेशर को रिलीज कर देते हैं। तो किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा दबा दो और अचानक से उसको छोड़ छोड़ दो, <coughs> सॉरी, तो क्या होगा, ठंडा लगेगा। एग्जाम्पल देता हूं, जैसे एलपीजी का सिलेंडर है, उसको इतना ना कंप्रेस कर दिया है और जैसे ही आप उसको रिलीज करते हो एकदम से ठंडा लगता है। आप देखो, सॉरी, अगर आप देखोगे किसी, आप परफ्यूम लगाओ, जब आप परफ्यूम लगाते हो तो परफ्यूम जैसे ही आपके शरीर पर टच करता है, आपको अचानक से बहुत ठंडी महसूस होती है। तो ठंडी ये क्यों लगती है? ये इसी कारण लगती है। जब किसी गैस को दबाते हो और उसको मुक्त करते हो, प्रेशर रिलीज करते हो, तो वो ठंडी हो जाती है। ठंडी किस रीजन से होती है ये आपको नहीं पढ़ना है, ये मैकेनिकल इंजीनियर वालों को पढ़ना है। जब वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के उस चैप्टर में पहुंचेंगे जहां पर उनको रेफ्रिजरेशन एंड कूलिंग पढ़ना होता है। ये आपको नहीं पढ़ना है, बस आपको ये जानना है कि वातानुकूलन यंत्र से ठंडक होती है गैस को दबाने व मुक्त करने से। अगला प्रश्न है, ट्यूबलाइट में प्रकाश किस पर निर्भर रहता है? तो ट्यूबलाइट में प्रकाश जो है वह ट्यूब में जो ठोस धातु होता है प्रतिदीप्त, उस पर डिपेंड करता है। ट्यूब जो है वह कांच की एक नली होती है जिसमें प्रतिदीप्तिशील पदार्थ का लेप चढ़ा रहता है। जब प्रकाश नली पर लगे पदार्थ से टकराती है तब उससे प्रकाश निकलने लगता है। ट्यूबलाइट में अक्रिय गैस, आर्गन तथा पारे का उपयोग होता है। पहले प्रश्न में हमने देखा था, पूछा था एलईडी में पारे का प्रयोग होता है क्या, तो एलईडी में पारे का प्रयोग नहीं होता है, वह ट्यूबलाइट में होता था। अगला प्रश्न है, पंखे की रफ्तार किस पर निर्भर करती है? तो दोस्तों पंखे की निर्भर रफ्तार जो है वह वोल्टेज पर डिपेंड करती है, वोल्टेज पर निर्भर करती है। वोल्टेज जितना ज़्यादा होगा उसकी रफ्तार उतनी ही ज़्यादा होगी। अच्छा, उसके धातु पर डिपेंड करेगी क्या? ये तो ऑप्शन से सही बात है, ऑप्शन धातु पर डिपेंड नहीं करेगा। पंखे में एल्युमिनियम लगा हो कि जो भी चीज़ लगा दो उस पर डिपेंड नहीं, लोहा लगाओ तो भी उस पर कोई मतलब नहीं। उसका वोल्टेज कितना है तभी तो रेगुलेटर लगा रहता है वोल्टेज को रेगुलेट करने के लिए। जब वोल्टेज रेगुलेटर से वोल्टेज ज़्यादा करते हैं तो स्पीड ज़्यादा होती है, जब कम करते हैं तो कम हो जाती है। अगला प्रश्न है, आधुनिक टेलीफोन उपयोग करता है रेडियो तरंग का, ध्वनि तरंग का, चुंबक का, दृश्य प्रकाश का। जरा खुद से सोचो, जब हम फ़ोन करते हैं तो क्या कोई लाइट जाती है फ़ोन से निकल के? नहीं जाती है। कोई साउंड हमारे फ़ोन से निकल के बाहर की तरफ जाती है? नहीं जाती है। मैग्नेट डेफिनेटली उसका एक रेंज होता है तो मैग्नेट का भी यूज नहीं होता है। तो किसका यूज होता है? रेडियो तरंगों का। इसके बाद है, घड़ी में समय नापा जाता है क्रिस्टल, क्वार्ट्ज क्रिस्टल द्वारा, हीरा क्रिस्टल द्वारा, इस्पात द्वारा, शीशा द्वारा। तो कोई भी घड़ी आप पहनते हो ना, उसमें ध्यान से देखना क्वार्ट्ज लिखा रहता है, तो इसका सही आंसर होगा क्वार्ट्ज क्रिस्टल द्वारा। क्वार्ट्ज एक प्राकृतिक खनिज है, वह अक्षीय और कठोर होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, शीशे का उपयोग किया जाता है सफाई के लिए, प्रकाश संचरण हेतु, शक्ति के लिए, कमजोरी के लिए। शीशे का उपयोग यानी लेड का उपयोग प्रकाश के संचरण हेतु किया जाता है। यहां शीशा जो है, शीशा का मतलब यहां पर लेड है, आप शीशा यानी मिरर मत समझ लेना, मिरर नहीं है। कई बार प्रश्नों में आपको ध्यान देना पड़ता है, हिंदी माध्यम के हैं तो आपको इंग्लिश वाला भी प्रश्न देखना पड़ता है, ऐसी जगह जहाँ कंफ्यूजन हो जाए। लेड एक मुलायम व सफ़ेद रंग की धातु है जिसे गैलेना अयस्क से प्राप्त किया जाता है। इसका उपयोग प्रकाश के संचरण, लेड, लेड चैम्बर बनाने में, लेड स्टोरेज बैटरी बनाने में, बुलेट बनाने में, मिश्र धातु जैसे जैसे सोल्डर वगैरह हो गए, इसको बनाने में यूज़ किया जाता है। सोल्डरिंग किया जाता है तो उसमें लेड होता है। तो प्रकाश के संचरण हेतु शीशे का प्रयोग किया जाता है, आप इसे ध्यान में रखेंगे। एक और बात है, जब दर्पण वाला शीशा होता है वहाँ पे दंत स का यूज़ करते हैं, तालाब्य श का यूज़ नहीं करते हैं। शीशा जब यहाँ लिखा हुआ है तो वो लेड के लिए लिखा हुआ है, यहाँ तालाब्य श का यूज़ किया गया है। शीशा अगर लिखा रहेगा तो शीशा और शीशा में यही फ़र्क है कि शीशा से आप चेहरा देखते हैं और शीशे से आप अलग-अलग चीज़ों का यूज़ करते हैं, चीज़ें बनाई जाती हैं, ठीक है। विद्युत संचरण के लिए उच्च वोल्ट ग्रिड का उपयोग किया जाता है, कारण क्या है? माने इलेक्ट्रिसिटी को ट्रांजिट करने के लिए, जैसे आपने देखा होगा पेड़, खेतों में जो बड़े-बड़े टावर्स लगे रहते हैं, हम कहते हैं ये एक लाख सवा लाख वोल्ट का है, कई हज़ार वोल्ट का तार जा रहा है, तो इतना ज़्यादा वोल्टेज की ज़रूरत क्यों पड़ती है? कारण ये है कि शक्ति की हानि अधिक होती है। इलेक्ट्रिक करंट को जब एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करते हैं इलेक्ट्रिक पावर को करंट के थ्रू, तो उसमें हानि बहुत ज़्यादा होती है। A T N C losses उसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये लॉसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। आई स्क्वायर आर लॉसेज भी इनको बोलते हैं, रेजिस्टेंस की वजह से आई स्क्वायर आर लॉसेज काफ़ी हो जाते हैं। तो इन लॉसेज को कंपनसेट करने के लिए वोल्टेज को हाई रखा जाता है। अगला प्रश्न है, उपग्रह का उपयोग किया जाता है। उपग्रह का उपयोग किस चीज़ के लिए किया जाता है? ऑप्शंस हैं रेडियो ऊर्जा पैदा करने के लिए, टेलीविज़न के लिए, प्रकाश के लिए, रेडियो के लिए। देखिए, उपग्रह का प्रयोग प्रकाश के लिए भी किया जाता है क्या? उपग्रह से कोई प्रकाश निकलेगा क्या? नहीं निकलेगा। ऊर्जा पैदा करेगा क्या कोई सैटेलाइट? ऊर्जा पैदा करके नीचे भेजता है? नहीं भेजता है। यहाँ पे दो ऑप्शंस हैं, एक टेलीविज़न के लिए और एक रेडियो के लिए। इन दोनों के लिए सैटेलाइट का यूज़ किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर करके चूंकि उस वक्त जब ये प्रश्न दिया गया था उस प्रश्न में ये टेलीविज़न और रेडियो के बाद ई ऑप्शन नहीं आता था, इसलिए जो सबसे ज़्यादा निकटतम उत्तर होगा वह होगा टेलीविज़न के लिए। इनसेट सैटेलाइट से जो जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में रहते हैं उनसे टेलीविज़न के लिए टेलीकास्ट किया जाता है इंडिया में। अगला प्रश्न है, जब लोहे की कील में जंग लगती है तब आयरन ऑक्साइड बनता है। ऐसी स्थिति निर्मित होती है कील के भार में बिना कोई परिवर्तन हुए, कील के भार में कमी या घटाव के साथ, कील के भार में बढ़त के साथ, कील के भार एवं रंग में बिना कोई परिवर्तन हुए। खुद सोचो कि अगर लोहे का कोई टुकड़ा है लोहे का कोई टुकड़ा है और इसके ऊपर जंग लग जाए तो एडिशनल चीज़ आ गई ना। आयरन ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके आयरन ऑक्साइड बना दिया। आयरन ऑक्साइड को हम कहते हैं जंग। जब ये एक एडिशनल चीज़ आ गई, इस पहले था आयरन, इसके साथ अब ऑक्सीजन भी जुट गया, तो डेफिनेटली इसका वेट तो बढ़ेगा, यानी कील का भार में बढ़त हो जाएगा। लेकिन होगा क्या कि इसकी भंगुरता बढ़ जाएगी, ये काफ़ी कमज़ोर हो जाएगा। भंगुरता का मतलब होता है मारने पर कितनी आसानी से वो अलग-अलग खंडों में टूट जाता है, तो उसको मारोगे तो वो टूट जाएगा। अच्छा, अगला प्रश्न है प्रकाश वर्ष इकाई होती है। देखिए फिर से ये चौ-, चौथी बार मिल रहा है ये प्रश्न हमको। ये प्रश्न का आंसर क्या है? दूरी की। अगला प्रश्न है, एक चिड़िया एक तार के पिंजड़े में बैठी है जो एक स्प्रिंग तुला से लटक रहा है। यदि चिड़िया पिंजड़े के अंदर उड़ना शुरू करती है तो स्प्रिंग तुला की माप क्या होगी? अपवर्तित रहेगा, पहले से कम, पहले से अधिक, कोई नहीं। देखिए स्प्रिंग तुला अगर है और उस तुला में अगर कोई चिड़िया उड़ रही है, पिंजरा रखा हुआ है तुला पर, ठीक है, इसमें कोई चिड़िया उड़ रही है, अगर वो बैठेगी तो डेफिनेटली वजन ज़्यादा होगा, और जैसे ही वो उड़ने लगेगी तो वजन क्या होगा, कम हो जाएगा, पहले से कम हो जाएगा। यही चीज़ अगर उल्टी हो, मान लो ये स्प्रिंग ऊपर से लटक रहा हो, बैठेगी तो वजन क्या होगा, ज़्यादा, और उड़ने लगेगी, बीच में आ गई तो उड़ना शुरू करती है तो वजन क्या होगा, कम हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है, वह तापमान जिस पर फ़ारेनहाइट और सेंटीग्रेड दोनों स्केल के मान समान होते हैं। ये प्रश्न हम देख चुके हैं, माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड। फॉर्मूला याद रखेंगे, C minus zero upon hundred is equal to F minus thirty two divided by one eighty. अगला प्रश्न है, कीड़े पानी की सतह पर बिना डूबे घूम सकते हैं, किसके कारण? गति उत्पात उत्पाथन के कारण, पानी की श्यानता के कारण, पृष्ठ तनाव के कारण, कोई नहीं। देखिए पानी का जो पृष्ठ तनाव होता है, सरफेस टेंशन होता है, इसकी वजह से कोई भी चीज़, कीड़े वगैरह जो है अंदर नहीं जाते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, तापक्रम की एसआई इकाई क्या है? तो हमने देखा था जहाँ पे सात मूल राशियों की बात कर रहे थे, तो ताप तापमान की जो एसआई इकाई थी वह केल्विन हमने देखा।
तो ये थे सारे प्रश्न जो PHYSICS सब्जेक्ट से बीपीएससी ने अपने प्रीलिम्स एग्जाम में पूछा है। थोड़ा सा मैंने कोशिश किया हर एक प्रश्न को अच्छे से एक्सप्लेन करने की, ताकि आपको वो चीज़ें अच्छे से दिमाग में बैठ जाएं, ताकि बार-बार इन प्रश्नों को जो भी पूछा जाता है उस वक्त आप अच्छे से उनको आंसर कर पाएँ। अगले वीडियो में हम बात करेंगे किसी अन्य टॉपिक पे। मेन रूप से, अम, जहाँ तक मुझे लगता है अगले वीडियो में हम बात करेंगे केमिस्ट्री से रिलेटेड जो भी प्रश्न बीपीएससी ने अभी तक पूछे हैं, और एक बार हम बायोलॉजी से रिलेटेड प्रश्नों को भी देख लेंगे। अगर आपको ये वीडियो लगा तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें अगर करना चाहते हैं तो। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।